दक्षिन कश्मीर के पुल्वामा जुले के तुराल में सेना और आतंकियों के बेच मुटभेड हो गई जुसमें सेना ने एक आतंकी को मार गिराया रास्टोपति से देयाय आचिका खारिश होने के बाद निर्भ्या का एक दोशी मुकेश फिर सुप्रिम कोड पहँचा और रास्टोपती के फैसले को चुनौती दी मुकेश ने अपनी याचिका में कहा कि जस तेज़े से दया याचिका पर फैसा लिया गया उससे लगता है कि रास्टोपती ने याचिका में लिखी बातों पर ठीक से विचार किये बिना उसे खारिस कर दिया गया स्वाइल मुद्दे पर सियम अनोहलाल का बयान सामने आया है सियम ने कहा कि स्वाइल का मामला सुप्रिम कोर्ट में है CM ने कहा कि पंजाब सरकार के ढिले रवये के चलते सुप्रिम कोर्ट में मामला लंबित है अगर हरियाना को नहीं पानी देना था तो पहले ही सुप्रिम कोर्ट में साफ कर देना चाहिए था अब सुप्रिम कोर्ट जल्द फैसला करेगा S.W.I.L. के मुद्दे को लेकर राजुनीती गर्माई हुई है जिसको लेकर कुमारी सेलजा ने हरियाना सरकार पर निशाना सादा है कॉंग्रिस ने हमेश्वा एस्वाईल पर लड़ाई लड़ी है कुमारी सेलजा ने कहा कि एस्वाईल पर सुप्रिम कोर्ट का फैसला हरियाना के हक में है लेकिन बीजोपी सरकार इस पर ध्यान नहीं दे रही है दिल्ली चुनाव को लेकर हरियाना में पुर्वमंत्री ओपी धन्खड ने कहा कि हरियाना की बीजुपी दिल्ली में कारेकरता चुनाव प्रच्वार कर रही हैं चुनाव परच्वार को प्रभावी बनाने के लिए हर्याना बीजोपे के कारे करताओं की बैठक भी हुई ओपी धन्खर ने कहा कि बीजोपे दिल्ली में सरकार बनाएगी चुनाव को लेकर रिपोर्ट का आंकलन किया गया दिल्ली में बीजुपे के पक्ष में महौल है पुर्व मंतरी मनिश ग्रोवर ने विधायक बलराज कुंडो को लीगल नोटिस भेजा है ग्रोवर ने अपराधे कमान हानी के लिए कानूनी नोटिस दिया लिगल नोटिस में मनिश ग्रोवर ने बलराज कुंडो को माफी मांगने के लिए कहा है माफी मांगने के लिए 15 दिन का समय दिया गया माफी ना मांगने पर अब कानूनी कारवाई की जाएगी गुरुगराम में किंद्रिय सड़क परिवन मंतरी नितिन गटकरी ने इस बैटक के बाद नितिन गटकरी ने कॉन्टरेंस करके सड़क निर्मान कारियों की जनकारे दिया वाशिक समिक्षा बैठक के दौराम सड़क परिवन मंतरी नितिन गटकरी और केंद्रिय राज्य मंतरी विके सिंग ने गति पोर्टल को लॉंच किया अतिर में स्कूल अध्यापक भी अपनी ड्यूटी का समय भूल गए सुभह नौ बचकर पच्पर मिनट तक भी स्कूल में नहीं पहुंचे बेते दिन एस जिम कारले में भी यहां लेट लतीफी देखने को मिली थी करणाल में बदमाशों ने कपड़ों की शोरूम में तोड़फोर कर माली के साथ मारपीट के और मौके से फरार हो गए इस दौरान बदमाश अपने साथ सेसी टिवी कैमरे की डी वी आर भी ले गए तरावडी के में वाजार की वारदात बताई जा रही है मादुरगर सी आई ये दो पुलिस ने हथियारों के बल पर चोरी लूट और डकैते की घटनाओं को अंजाम देने वाले बावरिया गिरों के छे सदसों को गिरफतार किया जिनके पास से छे अवैध हथियार भी बरामत किये गए हिमाचर प्रदेश के 50 वे पुन राजजित्वत दिवस पर सीम जैराम ठाकु ने समस्त प्रदेश वास्टों को हार्दिक बधाई दी सीम ने कहा कि 50 साल का हिमाचर प्रदेश का ये सफर आज अस मुकाम पर पहुंचा है सीम ने कहा कि हम छोटे प्रदेश होने के बावजुद बड़े प्रदेशों के तुल्ला में पीछे नहीं कहीं हम बराबरी में हैं कहीं उनसे भी आगे बढ़कर काम कर रही है हिमाचर बीजुपी प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार राजीव बिंदल हमेरफुर पहुंचे जहां प्रदेश अध्यक्ष का कारे करताओं ने घरम जोशी के साथ स्वाकत किया रास्टे बाली का दिवस के मौके पर शुकरवार को धरमशाला के कारे करम हुआ और इस दोरां शेहरे विकास मत्री सरवीन चौधरी ने कहा के वर्तमान में बेटियां हर शेतर में बेटों के साथ कंदे से कंधा मिला कर काम कर रही है लोहल स्पीथी के केलां के जन जातिय संगरहले सभागार में बाली का दिवस पर कारे करम कायोजन क्या गया परियुजना अधिकारी एक इकरित जन जातिय विकास परियुजना समृतिका नेगी ने बतार मुख्यातिती शिर्कत की उपायुकत हरी केश मीरा ने स्डेम हाविरपूर और लोक निर्मान विभाक के अधिकारियों के साथ गसोता महादेव मंदिर का निरक्षन कर सुविधाओं का जायजा लिया और कहा कि गसोता महादेव मंदिर प्याटन के लिए विकसित हो गए शिमला की निगम महापौर से पानी की भारी भरकम बिल्ड में रहे हैं जिसको लेकर युवा कॉंग्रेस ने नगर निगम के दफ्तर पर धड़ना दिया लोगों की समस्याओं का ग्यापन भी सौपा गया पुलू पुलिस ने शनिवार को 60 किलोग्राम चरस जला कर नश की और ये चरस कुलू और पतली कुहल थाने के अंतरगत 44 मामलों में पकड़ी गई वहीं आपको बता दें कि शहीद बाबा दीप सिंग जी के परकाश पर्व को समर्पे तेक आलोखी कर नगर किर्टन पांच प्यारों की निर्टर्टु और शिरी गुरु गरंद साहिक की चतरचाई में नगर किर्टन निकाला गया इस मौके पर हजारों की संख्या में संगत पहुंची